आगे बढ़ते हैं। समाजवादी पार्टी सांसद st hasan का विवादित बयान फिर से सामने आया है। मदरसों पर सर्वे से इस्लाम पर खतरा है, ये st hasan ने अपने बयान में कहा है।
उन्होंने ये भी कहा कि असम जैसी बुलडोजर कार्रवाई होगी और मुसलमान सड़कों पर उतरेगा। और लगातार इसको लेकर maulana rizvi ने भी कहा है कि मुसलमान सड़कों पर उतरेगा। देखिए, लगातार अब इसको लेकर कई तरफ से बयानबाजी की जा रही है और st hasan भी इसमें आगे निकल गए हैं।
मदरसों के सर्वे से मुसलमानों पर खतरा, अवैध पर बुलडोजर तो फिर कैसा डर। सर्वे के ऑर्डर पर कौन खुश किसे डर। भड़काऊ बयान देने में माहिर समाजवादी सांसद st hasan एक बार फिर विवादों में आ गए हैं। अब उनका एक और नया भड़काऊ बयान सामने आया है, जिसमें वो मुसलमानों को डराते हुए दिखाई दे रहे हैं। उन्हें इस्लाम पर खतरा दिखाई दे रहा है।
उन हालात से मैं बहुत ज़्यादा फिक्रमंद हूँ। बाज़ दिन बाज़ी रातें ऐसी होती हैं कि मुझे रात भर नींद नहीं आती और मैं अल्लाह से यही दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक हमारी कौम के मुस्तकबिल को संवार दे, इन बच्चों के मुस्तकबिल को संवार दे। मुझे बहुत अंधेरा नज़र आ रहा है, लेकिन मेरी कौम को अभी इस बात का एहसास नहीं है।
यूपी की योगी सरकार मदरसों को हाईटेक बनाने और अवैध मदरसों पर नकेल कसने के लिए सर्वे करवा रही है, जिसकी रिपोर्ट अगले महीने सरकार को सौंपी जाएगी। लेकिन st hasan जैसे नेता इसमें भी नफरत वाली सियासत करने से बाज नहीं आ रहे हैं। यूपी में असम जैसी बुलडोजर कार्रवाई का डर दिखाया जा रहा है।
मदरसों पे परेशानी है, अब मदरसों का हो रहा है, अल्लाह से दुआ करो कि कहीं बुलडोजर ना चलना शुरू हो जाए।
हाँ, मदरसों को लगा रही।
बनाए हुए मदरसों के ऊपर ऐसी आफतें आई कि बुलडोजर का खतरा हो रहा है। वो निज़ाम ख़त्म अगर हो गया तो हम इस्लाम से दूर नहीं होंगे तो क्या होगा।
हसन के बाद अब बात करते हैं एक और मौलाना की जो बरेली से आते हैं। नाम है मौलाना शहाबुद्दीन रिजवी, जो सर्वे से भड़के हुए हैं। वो तो खुलेआम प्रशासन और कानून को चुनौती देते दिखाई दे रहे हैं।
सर्वे अधिकारियों ने मदरसे के उलमाए कराम को डराया या धमकाने की कोशिश की तो ये अच्छा नहीं होगा और फिर उलमाए कराम रोड पे उतरेंगे और मुसलमान कौम उनके पीछे खड़ी नजर आएगी और फिर हुकूमत के लिए लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा।
कांग्रेस भी योगी सरकार को घेर रही है। मदरसों के सर्वे को लेकर सरकार की मंशा पर सवाल खड़े कर दिए।
कोई भी गतिविधि जो है वो कानून के दायरे में रहकर होनी चाहिए। जब कानून और मर्यादा का उल्लंघन होता है तो uttar pradesh सरकार का प्रमाण अब दिया जाने लगा है।
अभी 2 दिन पहले ही st hasan ने कॉमन सिविल कोड को लेकर भ्रम फैलाया था। सवाल है कि मुस्लिमों का हितैषी बनने वाले ऐसे नेता कब वोट बैंक की राजनीति छोड़कर जनता का भला करेंगे। Bureau report, Zee Media.